Hello welcome back to my channel. मैं आपका दोस्त आपका भाई रवि। आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ कुवैत के ट्रैफिक रूल्स। तो दोस्तों अगर आप कुवैत में गाड़ी चलाते हैं या फिर इंडिया से किसी भी देश से कुवैत में गाड़ी चलाने के लिए आ रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल हो सकती है। और दोस्तों कुवैत के वो बहुत सारे अच्छे फैक्ट जो मेरे को बहुत अच्छे लगते हैं, उस सारी बातों को भी मैं इस वीडियो में डिस्कस करूँगा। बने रहे मेरे वीडियो के अंत तक। तो दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू। दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर गाड़ियाँ जो चलती हैं वो राइट हैंड साइड चलती हैं और क्योंकि स्टीयरिंग यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड होता है, आप गाड़ी चलाते हुए आप फ़ोन का यूज़ बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। ड्राइवर और पैसेंजर को दोनों को सीट बेल्ट पहनना ज़रूरी है। और यहाँ पे 10 साल से नीचे के बच्चे जो हैं उनको आगे सीट पे बैठना अलाउड नहीं होता है। और दोस्तों जो साइन बोर्ड होते हैं रोड के साइड, वो अरबिक और इंग्लिश दोनों में होते हैं। कुवैत में अल्कोहल इलीगल है। अगर आप दारू पी के गाड़ी चलाते हुए पकड़े गए तो आपको सीधे डिपोर्ट कर दिया जाएगा और आपका लाइसेंस कैंसिल कर दिया जाएगा। और कुवैत में जो रोडों की स्पीड है मैक्सिमम 120 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से आप चला सकते हैं। और जहां रेजिडेंशियल एरिया होते हैं और शॉपिंग मॉल, इस पे आपको 45 की स्पीड से चला सकते हैं। और आपसे यहाँ पर कभी भी एक्सीडेंट हो जाता है, आपको गाड़ी छोड़ के कहीं भी नहीं जाना है। कितना भी बड़ा एक्सीडेंट हो जाए आपको कोई हाथ नहीं लगाएगा। जब तक पुलिस ना आए आपको वहाँ से कहीं नहीं जाना है। और कुवैत का इमरजेंसी नंबर है 112। दोस्तों यहाँ जो हाईवे होते हैं पूरे बहुत स्मूथ होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं। तो आप ये ना सोचें कि पूरा हाईवे खाली पड़ा है, मैं 120 से ऊपर भगा लूँ गाड़ी। अगर आपने 120 से थोड़ा भी ऊपर भगाई, कैमरे के आसपास अब आए तो कैमरा आपकी गाड़ी की फ़ोटो खींच के नंबर में वो आपको सीधे चालान, आपको कोई पुलिस नहीं कुछ नहीं, आपके सीधे जो यहाँ पर सिविल आईडी होती है, जैसे इंडिया में आधार कार्ड होता है, यहाँ पर सेम ऐसे सिविल आईडी होती है, उस पर आपका सीधा चालान लग जाएगा। अब दोस्तों पहले आप ये वीडियो देखो। ये दोस्तों रेड लाइट हुई है रोड पे, एक गाड़ी कोई इधर उधर नहीं देख सकता, पूरे लाइन पे खड़े हैं। अब दोस्तों बात करते हैं जो मेरे को कुवैत की सबसे अच्छी बातें लगती हैं। जैसे कि आप दोस्तों इस वीडियो में देख पा रहे होंगे, जो एक लेफ़्ट हैंड साइड जो एक रोड का वो है, उसमें कोई गाड़ी नहीं चलती है, वो सिर्फ यहाँ पे इमरजेंसी के लिए होती है। अगर कभी एम्बुलेंस, पुलिस जो इन इमरजेंसी के टाइम वो सिर्फ इस रोड पे चलते हैं। पे आपको कोई भी हॉर्न बजाते हुए नहीं सुनाई देगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत रेयर केस में आपको दो महीने तीन महीने में एक बार सुनाई देगा। जो मेरे को सबसे अच्छी बात लगती है, अगर आप किसी शॉपिंग एरिया, मॉल एरिया में खड़े हैं, आपको रोड क्रॉस करना है और जैसे आप रोड के किनारे खड़े होंगे, कोई भी कितनी भी महंगी गाड़ी आ रही होगी, वो अपनी गाड़ी रोक के आप हाथ से इशारा करके आपको रो, रोड क्रॉस करने के लिए कहेगा। जब तक आप रोड क्रॉस नहीं कर देते वो अपनी गाड़ी को आगे नहीं बढ़ाएगा। ये सबसे अच्छी बात है दोस्तों, मैंने यहीं आके ये ऐसा देखा। और थैंक यू सो मच दोस्तों मेरे इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपने मेरे वीडियो यहाँ तक देख ली है तो प्लीज़ मेरे चैनल को like, आपका कोई भी क्वेश्चन हो मुझे कमेंट, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबाए दबा के ऑल का बटन ज़रूर दबाएं। जो भी आ, मैं नेक्स्ट वीडियो डालूँगा वो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। दोस्तों कुवैत से रिलेटेड, hotel management से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड मैं वीडियो बनाते रहता हूं, तो मेरे इस, इस चैनल को subscribe करें और thank you so much for watching.